और अब खबरें विस्तार से। विधान परिषद के स्थानीय निकाय चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार चंद्रशेखर बावनकुले ने तीन वोटों से विजयी हुए। अपनी जीत पर उन्होंने पार्टी के शीर्ष नेतृत्व का आभार माना, साथ ही सभी मतदारों का शुक्रिया अदा किया। वहीं विरोधी पक्ष नेता ने भी बावनकुले की जीत पर खुशी जताई।
शहर में बीते 10 दिसंबर को बेहद ही रोमांचक विधान परिषद के चुनाव हुए, जिसके बाद हर किसी की नजर परिणामों पर टिकी हुई थी। इसी बीच मंगलवार को चुनाव के नतीजे सामने आए, जिसमें भाजपा उम्मीदवार चंद्रशेखर बावनकुले ने तीन वोटों से एक तरफा जीत हासिल की। वहीं मतों की गिनती के बीच कांग्रेस समर्थित मंगेश देशमुख के पलड़े में एक सौ छियासी वोट थे तो रविंद्र भोयर को केवल एक वोट से ही खुश होना पड़ा। इस अवसर पर भाजपा खेमे में खुशी का माहौल दिखाई दिया। वहीं बात करते हुए भाजपा उम्मीदवार चंद्रशेखर बावनकुले ने पार्टी के शीर्ष नेताओं का आभार माना और कहा कि मतदारों ने जो उन पर विश्वास जताया है उसमें व्यर्थ नहीं जाने दिया। वहीं विरोधी पक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस ने भी बावनकुले की जीत पर खुशी जाहिर की। कहा, चार जगह पर भाजपा ने जीत हासिल की है।
आज मुझे बहुत खुशी है कि मेरे सहयोगी चंद्रशेखर बावनकुले जी, इन्होंने एक प्रचंड विजय हासिल की है। साथ ही में अकोला में भी वसंत भाई खंडेलवाल बीजेपी के चुनकर आए हैं। महाराष्ट्र की विधान परिषद की छह सीटों पर चुनाव था, उसमें से चार सीटें भारतीय जनता पार्टी जीती है। एक प्रकार से तीन पार्टियां साथ में आने के बाद सारे चुनाव वो जीत सकते हैं, इस प्रकार की जो बात वो कहते थे, इस मिथक को आज पूरी तरीके से हमने ध्वस्त किया है। और विशेष रूप से मैं ये मानता हूं कि चंद्रशेखर बावनकुले जी के विजय के साथ हमारे नए विजय की मालिका शुरू होती है। मैं विशेष आभार व्यक्त करना चाहता हूं आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी का, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डा जी का, होम मिनिस्टर अमित भाई शाह जी का, जिन्होंने हम पर विश्वास किया और चंद्रशेखर जी और हमारे सभी उम्मीदवारों को उन्होंने नॉमिनेशन दिया। मैं साथ ही आभार व्यक्त करना चाहता हूं हमारे नेता श्री नितिन गडकरी जी का, जिनका मार्गदर्शन इस चुनाव में हमको मिला। और विशेष रूप से मैं भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं का अभिनंदन करना चाहता हूं। हमारे अध्यक्ष चंद्रकांत दादा पाटिल जी का भी मैं।